श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। जय हो भोलेनाथ, हर हर महादेव। Pashupatinath व्रत जो कि किसी भी मनोकामना को पूर्ण करने के लिए अचूक माने गए हैं। आज की इस वीडियो में Pashupatinath व्रत की पूजा में हमें किस प्रकार सुबह की पूजा करनी होती है, क्या-क्या सामग्री हमें चाहिए होती है और ऐसी कौन सी वो सावधानियां हैं जो हमें पूजा के समय ध्यान रखनी चाहिए, तो इन्हीं सब बातों के विषय में आज हम चर्चा करने वाले हैं। तो इस तरह से देखिए, हमें सुबह जो थाली लगानी होती है वही थाली शाम को भी जाती है। इतनी सामग्री रखनी होती है कि वही शाम को भी काम आ जाए। बस उसमें हलवा और छः दिए और रखने होते हैं एक्स्ट्रा थाली में शाम की पूजा में। तो जब भी आप देखिए शिवालय जाएं तो जो शिवालय की दहलीज है पहले तो उसे प्रणाम करें और सीधा पैर अंदर डालें और दहलीज पर पैर ना रखें। इसके बाद देखिए सबसे पहले तो हम बाबा से अनुमति लेंगे कि हमें उनका श्रृंगार करने की, उनका अभिषेक करने की अनुमति दें और अपने मन में Pashupatinath का ध्यान करते हुए ये कहें कि हे बाबा, हमने आपकी कृपा से आपके इन व्रतों का नियम उठाया है, तो कुछ ऐसी कृपा बनाएं कि हमारे ये व्रत निर्विघ्न संपन्न हो। हमारी ये मनोकामना है, आप इसे अवश्य पूर्ण करें। और इसके बाद शिवलिंग के पीछे हमें आसन लगा लेना चाहिए और दक्षिण दिशा की तरफ बैठकर हमें पूजन करना चाहिए शिवलिंग के पीछे साइड में। और इस तरह से देखिए जो भी सामग्री पहले की पड़ी हो आप उसे पहले तो साफ़ सुथरा कर लें। और पांच सोमवार Pashupatinath के व्रत किए जाते हैं और पांचवें सोमवार में ही इसका उद्यापन कर दिया जाता है। तो आप ऐसा शिवालय चुनें कि पांचों सोमवार एक ही शिवालय में आपको पूजन करना है। तो जिस भी शिवालय में आप जाएं वहां आप देख लें कि बाबा के श्रृंगार की, अभिषेक की आपको कम से कम एक बार अनुमति तो होनी ही चाहिए, जिसमें आप अच्छे प्रकार से बाबा का अभिषेक कर सकें, उनका श्रृंगार कर सकें। तो इस प्रकार से देखिए अच्छे से साफ़ सफाई कर लेने के बाद यहाँ पर मैं विष्णु शिवलिंग का पूजन कर रही हूँ। तो खड़े होकर विष्णु शिवलिंग का पूजन किया जाता है और सीधा पैर आगे रखकर पूजन करना होता है हमें। तो देखिए जहाँ पर हम खड़े होकर पूजन कर रहे हैं, मतलब शिवलिंग के पीछे के साइड पर, तो जो सीधा हाथ होगा हमारा उस हाथ पर गणपति जी का स्थान होता है, तो सबसे पहले हम वहाँ जलाभिषेक करेंगे। और उल्टे हाथ की साइड भगवान कार्तिकेय का स्थान होता है, तो वहाँ हम जलाभिषेक करेंगे। इसके बाद ये जो बीच में जलहरी है, यहाँ पर शिव जी की पुत्री अशोक सुंदरी का स्थान है, तो वहाँ अभिषेक कर लेंगे हम। इसके बाद ये जो कटी भाग है जिस पर शिवलिंग रखा हुआ है, ये माता पार्वती के हस्तकमल हैं, तो यहाँ अभिषेक करने के बाद हमें शिवलिंग का अभिषेक करना चाहिए। और कहीं-कहीं पर शिवालय में शिवलिंग के ऊपर एक कलश लटका होता है जिसमें से लगातार एक-एक बूंद शिवलिंग पर गिरती रहती है। उसमें शिव जी की पांचों पुत्रियों का वास माना जाता है जो कि जल क्रीड़ाएं करती रहती हैं। अगर वो हो तो आपको उसमें भी जल अवश्य डालना चाहिए। और इस तरह से बाबा का अभिषेक करते हुए बिना जलधारा टूटे हमें नंदी जी का अभिषेक पहले चरणों में उनके जल डालना चाहिए, फिर इसके बाद माथे से लाते हुए उनका अभिषेक करना चाहिए।
और बाबा के समस्त परिवार पर जब भी आप अभिषेक करें तो हाथ फेरते हुए अभिषेक करें, इससे जो हमारे दुर्भाग्य की रेखाएं होती हैं वो समाप्त हो जाती हैं। ऐसा माना जाता है कि शिवलिंग का जो कटी भाग होता है वहाँ माता के हस्तकमल होते हैं और जब माता के हस्तकमल हमारे हस्तकमलों से मिलते हैं तो हमारे दुर्भाग्य की सभी रेखाएं समाप्त हो जाती हैं। और देखिए जो आप जल लेकर जाएंगे उसमें आप गंगा जल ज़रूर मिला लें। और इसके बाद देखिए जलाभिषेक करने के बाद हम यहाँ पर बाबा का पंचामृत से अभिषेक कर रहे हैं। आप चाहें तो अलग-अलग पांचों चीज़ों से भी अभिषेक कर सकते हैं। और इस बात का आप ध्यान रखें कि पंचामृत तांबे के पात्र में ना डालें, तांबे के पात्र में डालकर पंचामृत का अभिषेक ना कराएं। आप स्टील का बर्तन यूज़ कर सकते हैं और अगर आपके पास चांदी का पात्र है तो अति उत्तम, वरना आप स्टील के किसी भी पात्र में पंचामृत डालकर अभिषेक कर सकते हैं। और साथ में ही आप नागदेव का भी अभिषेक ज़रूर करें, क्योंकि नागदेव जो हैं वो भोलेनाथ को अति प्रिय हैं और भोलेनाथ के श्रृंगार का एक हिस्सा माने गए हैं नागदेवता। और देखिए पंचामृत से स्नान के बाद अब हमें शुद्धोदक स्नान ज़रूर कराना है और बहुत अच्छे से कराना है। यहाँ पर पंचामृत का कोई भी कण नहीं होना चाहिए शिवलिंग पर, और तभी हमें अभिषेक का, पूजन का, उनके श्रृंगार का जो पूर्ण फल प्राप्त होता है। तो देखिए बाबा का जो अभिषेक है वो कई तरीके से किया जाता है। जैसे भस्म से अभिषेक किया जाता है, जो भस्म है वो श्रृंगार का हिस्सा नहीं होते हैं, अभिषेक का हिस्सा होते हैं। तो अगर आप भस्म चढ़ाते हैं तो इसके बाद शुद्धोदक स्नान जरूर कराएं, मतलब पानी से स्नान जरूर कराएं। और आप चाहें तो गन्ने के रस से, मौसमी के रस से या अष्टगंध चंदन को पानी में घोलकर सुगंधी स्नान भी करा सकते हैं। और इस तरह से देखिए अभिषेक के बाद ये जो जलहरी से जल आ रहा है इसको हमें लोटे में ले लेना है। अभिषेक के बाद आपको लोटा खाली घर पर नहीं लेकर जाना है। इस तरह से आप जल इकट्ठा कर लें और ये बहुत ही चमत्कारी जल होता है। इसे घर ले जाकर आप घर में छिड़क दें, इससे घर में सुख समृद्धि और बरकत आती है। और इसके बाद जो जल बचे उसे अपने घर के सदस्यों की आंखों से, माथे से लगा दें और बचा हुआ जल पीने के पानी में आप डाल दें। इसके बाद गणपति जी को सबसे पहले हम कुमकुम अर्पित करेंगे और कार्तिकेय भगवान को हम यहाँ पर चंदन अर्पित कर रहे हैं। और इसके बाद जो अशोक सुंदरी का स्थान है वहाँ पर मैं सिंदूर अर्पित करूँगी। और इसके बाद जो माता के हस्तकमल है यानी जो कटी भाग है यहाँ पर भी मैं कुमकुम अर्पित कर रही हूँ। और जो सुहागिन स्त्रियाँ हैं वो सिंदूर चढ़ा सकती हैं, पर जो कुंवारी लड़कियाँ हैं वो रोली और कुमकुम चढ़ा सकती हैं, सिंदूर अर्पित ना करें। अब देखिए भूल से भी हमें शिव जी को रोली, हल्दी, सिंदूर, कुमकुम ये चीज़ें अर्पित नहीं करनी है। इसलिए या तो आप टिश्यू पेपर ले जाएं या इस तरह से हाथ धुलने के बाद ही शिव जी का श्रृंगार करें। यहाँ अष्टगंध चंदन से मैं त्रिपुंड बना रही हूँ। अष्टगंध चंदन शिव जी को अत्यंत प्रिय होता है और नहीं तो आप सफ़ेद चंदन ले लें या अष्टगंध चंदन ले लें, लाल चंदन ले लें, सभी शिव जी को चढ़ जाते हैं। और इसके बाद देखिए यहाँ ओम की आकृति बना रही हूँ मैं। आप चाहें तो ओम बनाएं या त्रिपुंड बनाएं, जो भी आप सरल साधारण तरीके से जो आपको बनाना आता है आप वो बनाकर बाबा का श्रृंगार कर सकते हैं।
इसके बाद इस प्रकार से देखिए हम गुलाल अर्पित कर रहे हैं बाबा को। और गुलाल आप चाहें तो सभी देवी देवताओं को अर्पित कर सकते हैं, सभी को चढ़ाया जाता है गुलाल। और इसके साथ ही गणपति जी को हम दूर्वा और लाल गुलाब यहाँ अर्पित कर रही हूँ मैं। और लाल रंग का कोई भी फूल आप गणपति जी को चढ़ा सकते हैं। और इसके बाद अशोक सुंदरी जी को लाल रंग का फूल और कुमार कार्तिकेय जी को यहाँ पीले रंग का फूल चढ़ा रही हूँ मैं। इसके बाद यदि आप सुहागन हैं तो इस तरह से पार्वती माता को सिंदूर अर्पित करें और उंगली में जो सिंदूर हो उसे आप अपनी मांग में माथे में लगा लें माता का आशीर्वाद समझकर। और देखिए इस तरह से फिर हम नंदी भगवान को, गणपति जी को, कुमार कार्तिकेय जी को चंदन का तिलक कर देंगे। और वैसे तो हमने शिवलिंग में ही सभी का पूजन कर दिया है, लेकिन इस तरह से भी पूजन आप करना चाहें तो कर सकते हैं। और इसके बाद देखिए शिव जी की पूजा में सबसे मुख्य होता है बेलपत्र। तो बेलपत्र को आप इस तरह से या तो चंदन से टीक लें या राम लिख लें, ओम लिख लें। और ये जो डंडी होती है इसको आपको तोड़कर चिकना भाग जो है शिवलिंग से टच करते हुए इस तरह से अर्पित करना है। और आप पाँच, सात, नौ, ग्यारह जितनी आपकी श्रद्धा हो, जितनी इच्छा हो, आप उतने बेलपत्र अर्पित करें। और लास्ट वाले बेलपत्र में आप ओम या राम का नाम ज़रूर लिख लें। तो देखिए पशुपति नाम के अस्त्र से ही श्री रामचंद्र जी ने रावण का वध किया था। तो पशुपति अस्त्र हो या Pashupati vrat कभी भी खाली नहीं जाता है, निष्फल नहीं जाता है। तो इस प्रकार से देखिए आपको बेलपत्र की व्यवस्था ज़रूर कर लेनी है। और इसके बाद ये आंकड़े के पुष्प है मेरे पास, तो वो मैं अर्पित करूँगी। एक आंकड़े के पुष्प चढ़ाने का मतलब हज़ारों पुष्पों को चढ़ाने के बराबर होता है। और इसके बाद आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर जनेऊ और वस्त्र रूपी कलावा शिव जी को अर्पित कर दिया है और सभी देवी देवताओं को भी वस्त्र रूपी कलावा अर्पित कर दिया है और अक्षत और अबीर अर्पित कर दिया है। चूँकि इन सभी सामग्रियों को अर्पित करने की वीडियो क्लिप मिस हो गई है, इसलिए मैं आपको इस तरह से दिखा रही हूँ। इसके बाद भोग स्वरूप मैं यहाँ पर इलायची दाना अर्पित कर रही हूँ। आप मिश्री, चीनी, बताशा कुछ भी अर्पित कर सकते हैं। और इसके बाद जो भी ऋतुफल आप लेकर आए हैं, जो भी आप चढ़ाना चाहते हैं, उसे इस तरह से शिवलिंग के निकट ही रख दें। ना तो कटी भाग में रखें और ना ही जलाधारी के पास रखें। और इसके बाद मुख शुद्धि के लिए हमने यहाँ पर सुपारी, एक लौंग का जोड़ा और इलायची का जोड़ा अर्पित कर दिया है। इसके साथ ही नंदी बाबा को हम इस प्रकार से दूब घास समर्पित कर देंगे और एक बेलपत्र अर्पित कर देंगे। बेलपत्र को आपको इस तरह से रखना है कि डंडी का भाग बाहर की साइड हो। क्योंकि देखिए Pashupatinath के व्रत में नंदी जी का एक अलग ही महत्व होता है और नंदी जी के माध्यम से ही हमारी सभी मनोकामनाएं, सभी इच्छाएं जो हैं वो भोलेनाथ तक पहुंचती हैं। तो आप नंदी भगवान का पूजन जरूर करें। तो देखिए अगर आपको धतूरा, बेलफल, भांग इस तरह से जो शिव जी की प्रिय चीज़ें हैं वो अगर मिल जाती हैं तो आप उन्हें अवश्य चढ़ाएं। मुझे इतनी सामग्री उपलब्ध हो पाई तो मैं इसी से आपको पूजन करके दिखा रही हूँ। और इसके साथ ही अब हम धूप, दीप और कपूर से आरती कर लेंगे। चूँकि कपूर जो है वो शिव जी को अत्यंत प्रिय है, इसलिए आप कपूर आरती ज़रूर करें। और जो भी दिए हों उन्हें आप घर से ही लेकर आएँ। ऐसा नहीं कि आप जोत खाली ले आएँ और मंदिर में जो दिए रखे हों उनमें ही आरती करके आप जोत अपनी रख दें।
दिया आप आटे का भी ले सकते हैं और मिट्टी का लें तो कोरा लें और गोल बाती का आप दीपक लगाएं। और इसके बाद फूलों का या चावलों का आसन देते हुए हम दीपक इस तरह से रख लेंगे। आप दीपक को बिना आसन दिए कभी ना रखें, क्योंकि दीपक को बिना आसन दिए रखने से हमें पूजा का पूरा फल नहीं मिलता है। और इसके बाद कुछ दक्षिणा आप ज़रूर निकाल दें, इससे पूजा में अगर कोई कमी रह गई होगी तो वो पूरी हो जाएगी। देखिए, पूजन के दौरान आप मन में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम या ओम नमः शिवाय मंत्र का जप जरूर करते रहें। अब देखिए, कई लोगों के मन में ये प्रश्न आता है कि Pashupatinath के व्रत का पूजन हमें मंदिर में ही क्यों करना होता है, घर पर क्यों नहीं? तो देखिए, मंदिर में जो शिवलिंग स्थापित होते हैं वो प्राण प्रतिष्ठित होते हैं और वेद मंत्रों का पाठ होता रहता है मंदिरों में, तो इस तरह से शिवलिंग में एक अलग ही शक्ति का वास हो जाता है वहाँ पर। और सिर्फ एक ही नहीं, कई भक्तों द्वारा उनका डेली पूजन, श्रृंगार, अभिषेक किया जाता है, जिसके कारण शिवलिंग में एक विशेष शक्ति समाहित हो जाती है, जिससे जो पूजा का फल है वो पूर्ण फल हमें प्राप्त होता है। और देखिए, अगर आप Pashupatinath के व्रत शुरू करना चाहते हैं तो ये व्रत किसी भी सोमवार से शुरू किए जा सकते हैं, लेकिन अगर सावन के सोमवार में आप शुरू करें तो ज़्यादा पुनीत होता है, क्योंकि सावन एक ऐसा महीना है जो भोलेनाथ को अत्यंत प्रिय है और सावन के महीने में जो सृष्टि का संचालन है वो भोलेनाथ करते हैं। और ऐसे में भोले बाबा के कोई भी व्रत हम अगर सावन में शुरू करते हैं तो भोले बाबा बहुत जल्दी हमसे प्रसन्न होते हैं और हमारी सभी मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं। उम्मीद करती हूँ वीडियो आप सभी को पसंद आया हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें।